आप सोच रहे होंगे कि मैं पानी के पास क्यों बैठा हूँ, गत्म सोचिएगा, ये सरक पे मैं बैठा हूँ, ये सरक है, आप देख सकते हैं मुझे भी डर लग रहा है कि कोई गाड़ी आकर के मुझे भी होली ना खेला दे, क्योंकि काफी लोग पानी से आजकल गड़े में नहार हैं आपने देखा होगा तस्बीरों में मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूँ यह देख सकते हैं नजारा और यह सेम तरीका से आप भी सच धज के निकलिएगा दुरगा पूजा में सचधहज के आप दुर्गा पुझा में निकलिएगा और उसके बाद ये क्या बोलेंगे हम ये जो गंदगी है जो नाले का पानी है आपके उपर ज़दी पड़ेगा तो काहे का सचधहज के निकलना है और काहे की सुधिता क्यों सुधिता क्योंकि हमारे जो सरकार में जो लोग बैठे हैं जो बिधानसभा में बड़ी-बड़ी बाते करते हैं कि हम जनता के लिए ये कर रहे हैं जनता के लिए वो मांग रहे हैं बाई जो पुनियादी सुविदाय हैं पहले उसको आप ठीक करें ना आप आपको बड़ी महरवानी होगी अगर इसमें कुछ कार हो जाएगा सुन सकते हैं ये बज़ुर्ग बेखती हैं जिर्जन हैं इस सहर के हैं जागरुक नागरिक इसको बोलते हैं लेकिन पता नहीं सरकार हमारी कब जाकती है कब जोती है ये पता नहीं जलता है नमस्कार SMP News जाडखन आप सभी का स्वागत देखते हैं आज क्या कुछ है खबरों में खास नमस्कार SMP News में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता है कि SMP News लगतार जनहित मुद्दों से खबरों को प्रकासित करते रता है और हमारी ये कोशिस रहती है कि आपकी अवाज सरकार तक सरकार की बात आप तक पहुँचे उसको लेकर हम लगतार प्रयास करते रहते हैं आज भी जनहित जन सरुकार से मुद्दा है ये और बहुत अहामी मुद्दा है लगतार आप देख रहे होंगे कि सहर में ब्रिज का निर्मान चल रहा है कहीं एलिबेटेड ब्रिज बन रहा है तो कहीं उपर ब्रिज का निर्मान हो रहा है ज़्यादी हम रात रुट की बात करें यहाँ पर आपको अलिबेटेड ब्रिज का निर्मान होना है तो वहीं पर ब्रिज का निर्मान किया जा रहा है काँटुली चौक में लेकिन उससे पहले सरकों की इस्तिती बद से बत्तर है हाला कि थोरी सी पर्यास की हो सकता है ये नहीं कि पुड़ी की पुड़ी सरके खराब हो गई है गड़ों का बढ़ मार होके रगिया है आप सभी को पता है कि सामने दुरगा पूजा है 26 तारिक से दुरगा पूजा का सुरवात हो रहा है लेकिन आपको हम बताते चले उससे पहले मान लिजिए मान लिजिए कि यदि आप रात में पूजा घूमने के लिए निकल रहे हैं हाला कि मौसम बिबाग का अनुसार बारिस की भी चेताउनी दी गई है कि पूजा के समय बारिस भी हो सकती है और बारिस के बाद जैदी बुन्दा बुन्दी होने लगा बिजली की सहर में ब्यवस्ता रती है इसीती रती है वो आप सभी को पता है बुन्दा बुन्दी सुरु हुआ नहीं कि लाइट गूल तो जैदी लाइट गूल तो फिर टॉर्च भी ले करके भी निकलें क्योंकि सरकों पे इतने गड़े हैं कि पता ना किस गड़े में आप कब गिर जाएंगे कब हाथ पाओ फोर लेंगे आप पुजा गुनते रहे जाएंगे मालूम चलेगा कि आप लाइटिंग देख रहे हैं गेट का तब तक आप गड़े में आपका पैर चला गया और ध्यान देख करके सरकों पे चले जीता जागता नमूना हम पिसका मुरस्याद सुर्वात किये हैं सहर के उन विभीन चेतरों में चलेंगे जहां से दर्सनार्थी हर पंडाल के तरफ मुवमेंट करते हैं और जादा करके पैदल जाने की कोशिज करते हैं सबसे मज़े की बात है कि सरकों का निर्मान तो कर दिया जाता है बाद में लोगों को याद आता है कि यहाँ पे पानी लाइन भी बिचाना है यहाँ पे गैस लाइन भी बिचाना है सरकों को फिर से बीच में जैसे मानों की ऑपरेशन किया जा रहा हो वो उसको मसीन बिरा करके खोद करके पाई बिचा दिये और उपर से जस्क अतस उसको ढख करके और चल दिये यह नहीं कि वो जैसे था उसको फिर से ब्याँ करें नहीं वो उसको यह सही छोड़ दिये यह तस्वीरे बया कर रहा है लगतार आपको हम तस्वीरों सवगत करा रहा है पिसका मोर में इस्तिती बच से बत्तर है ठीक है वहाँ पे बिच का निर्मान होना है कम से कम जो material लगतार जो गड़ों में डाला जा रहा है बिज निर्मान के लिए कम से कम उसमें से थोरे थोरे वो material डाल दिये गए होते हैं इन गड़ों में तो साइद ये परिशिती नहीं होती साब आप देख सकते हैं हम अपने विजवल के माद्यम से लगतार आपको दिखा रहे हैं लेकिन अब हम पहुंच चुके हैं आईए रातु रोड निव मार्केट चौक में पहुंच चुके हैं और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये क्या कुछ परिशिती है आप अब यहा कई महीनों से ये गड़ा यहाँ पड़ा हुआ है लेकिन इसे देखने वाला कोई नहीं है अब आप देखें यहाँ पे कितना मिटरियल का आई सकता है कितना जरूरत है थोरा सा हमको लगता है कि एक टेम्पू भी यहाँ मिटरियल आ जाए तो ये गड़ा बर सकता है और आ इसाई से चल रही है वो उन्हें कोई फर्क नहीं है यह निव मार्केट का चौक है जो यह तस्वीरे आपको हम दिखा रहे थे हमें आप पे कुछ लोगों से बात करेंगे बुजुर्ग हमारे समक्षेक आते हुए दिख रहे हैं अंकल क्या कहेंगे देखिए का बात कर रहा ह मैं यही तो कहना चाहरा हूँ हूं यह इतना मत बाता कुछ पूछीये मत इसना जेख शर्म आती है बिल्कुल इसनी संभावना है उस पूछीये मत और यह इसे हमस्मेर्चिटी बना पाएं कोई परशाशन कोई जेखने वाला नहीं है ना तो नगर नगम ना परशासन और पुझे लिए आप लोग आप लोग इसे उठाइए आप लोग आप लोग ही उठाई आपकी बड़ी महरवानी होगी इस काम के लिए हम लोग का अंकल मुद्दा यही रहता है कि जनहित सरोकार से मुद्दो सरकार को सासन को परसादन को अवगत करा है आपको बड़ी महरवानी होगी अगर इसमें कुछ कार हो जाएगा सुन सकते हैं ये बजुर्ग बेखती हैं सिर्जन हैं इस सहर के हैं जागरुक नागरिक इसको बोलते हैं लेकिन पताने सरकार हमारी कब जाकती है कब जोती है पताने चलता है लेकिक मर रही है जनता को देखने वाला कोई नहीं है बाई तो बात हम लगतार कर रहे हैं ये काईसा भी नजरा आपको हम दिखाएंगे, या आप भी देखेंगे तो बोलेंगे, अभी यही काम ट्राफिक पुलिस कर्मी का बज गया था, वो भी तस्बीरों से हम आपको वगत कराएंगे, आईए चलते हैं किसी और चेतर में, शायद जो माननी हैं उनको दिखाई पाएंगे, और रातु रोड की जनता को इस समस्या से निदान मिल सके, समस्या का समधान हो पाएंगे, और जो भी हमारे पुजा में घूमने वाले दरसनाती हैं, माता रानी को दरसन करने निकले, उनको भी सायद पुजा से पहले ये सही मिले, चलिए किसी और चेतर में चल कर रहे हैं, लेकिन आपके नीचे लोग जो बैठे हैं, उनकी आप आखों को खोलें, कि बताइए ये क्या हद नहीं हो गई, ये क्या तरीका है, लेकिन इसे देखने वाला कोई नहीं, और जिन सरकों को मैं देखा रहा हूँ, वहां से लगतार एंबुलेंस का परिचालन हो यहां बगल में यह बेजटेबल मार्केट है, तस्वीरों को आप देख सकते हैं, यह सही में जो सपनों का माल बनाया गया था, लोगों को दिया गया था, कि आप अपनी दुकान बिजनेस यहां कड़ें, और पुरे सहर के लोग यहां पर आके सबजी खर देंगे, सबसे ब रूट से आना जाना होता है, पैदल लोग हों, वाहन से लोग हों, जड़ा करके इसी रूट से पार होते हैं, जिनको कोकर, लालपूर, रेल बेश टेसन जाना होता है, लेकिन ऐसे में कैसे जाएंगे, और कैसे यह आताया स्मूत कर सकेंगे, चलिए, कुछ और सकों को लेकिन नाली बदबू मार रही है, अपने सायोग को कहेंगे एक बार हम, कि इस नाली पर एक बर थोड़ा फोकस करें, कि क्या कुछ परिस्तिती है, स्लेव नाली में गिरा हुआ है, और नाली पूर तरह से जाम है, तो यह है हमारा स्मार्ट सिटी, और यहां सरकों की स्तित लेकिन नाली देखें आप, क्या कुछ परिस्तिती है, यहां पता ही नहीं है, कि कितने गड़े हैं, अपने सायोग को हम कहेंगे, कि इन गड़ो को आप नहीं गिर पाएंगे, सिंगल शॉट ले ले लें कि क्या कुछ परिस्तिती है, स्पतुल्वला रोड का, हमने इस के प यह पड़शित्य है जो तस्विर इस बग बया कर रही है आपको हम दूसरी तरफ कहेंगे कि एक बार अपने सभीगों के इधर फोकस करें यहां देखें सामने एक पंडाल है सामने एक पंडाल है जो रोड के बीचो भी जो यह बनता है पंडाल आप देखें वहाँ पे यह रोड है और उसके सामने का यह रोड है और इस रोड का भी क्या कुछ परिशित्य है वो आप देख सकते हैं लेकिन यह हम क्यों दिखा रहे हैं आपको हम बताते चलें जब सत्मी या सश्टी से ही जब नो इंट्री लगाया जाएगा कई सरकों को बंद कर दिया जाएगा जिसमें फोड वीलर टू वीलर यानि बाहनों का प्रवेस बरजित होगा उसके बाद आप्सन एक ही है कि इस से अब जाएं इसी रूट से जाना होगा गड़ो में कम से कम माननी है हमारे जो हैं ठीक है वो अंतरयामी नहीं है मैं मानता हूं लेकिन कम से कम हम लोग जो परयाज करते हैं जो आपको दिखाने की कोशिस करते हैं आप तो उस पर ध्यान करें ताकि राची की जंता को निज उन्हें देखे कितनी सच्चाई है सच्चाई है भी कि नहीं लकिन कहते हैं आईना कभी जूट नहीं बोलता जो तस्विरें हम दिखा रहे हैं वो अपने मतःत अधिकारیों को बोले जो भी अधिकारी है जो निशे ग्राउंड का जो चीजों को देखते हैं वो आएं और आकर के देखें कि क्या कुछ परश्थिती है कम से कम जो गड़े थोड़ा बहुत गड़े हैं कम से कम उसको तो पूजा के लिए सही करवा दें आप किनाची को जनता को और नहीं तो नाची की जनता या जो भी सुद्रवर्ति छेतरों से जनता हमारी आती है ये खबर जदा करके वो लोग जरूर लेखते हैं ध्यान रखे आप कि हमारे माननी ये क्या कर रहे हैं और आप जब आएंगे चमक्ती दमक्ती दुनिया में जिसे हमें स्मार्ट सिटी के नाम से जानते हैं कि हाँ खुब लाइटिंग होगी खुब बढ़ी असर के होगी आपको ये मिलेगा टॉर्च ले करके आईएगा पानी का भी डर है क्योंकि पानी आते ही फिर से हम कह रहे हैं राची की बिजली गुल वो आदीत उभान आए चाहे ना आए उसको लगता है कि पानी के बुंदों से डर लगता है यहां कि बिजली को बुंदी दो त्याचार बुंदे पड़ी नहीं कि बिजली गुल बढ़ाल चलिए फिर से आपको अगले गड़ों से मुलकात करवाते हैं और उनसे दर्सन करवाते हैं कि यह हमारे राची सर के खूबसूरत गड़े आप सोच रहे होंगे कि मैं पानी के पास क्यों बैठा हूँ गड़ मत सोचिएगा यह सरक पे मैं बैठा हूँ यह सरक है आप देख सकते हैं मुझे भी डर लग रहा है यह देख सकते हैं नजारा और यह सेम तरीका से आप भी सच धज के निकलिएगा दुर्गा पूजा में सच धज के आप दुर्गा पूजा में निकलिएगा और उसके बाद यह क्या बोलेंगे हम यह जो गंदगी है जो नाले का पानी है आपके उपर जदी पड़ेगा तो काहे का सच धज के निकलना है और काहे की सुधिता क्यों सुधिता क्योंकि हमारे जो सरकार में जो लोग बैठे हैं जो बिधान सभा में बड़ी बड़ी बाते करते हैं कि हम जनता के लिए यह कर रहे हैं जनता के लिए वो मांग रहे हैं, बाई जो बुनियादी सुविदा हैं पहले उसको आप ठीक करें ना आप, जिससे जनता गरस्त है, जनता परसान है, यह सरक आप देख रहे हैं, यह सरक कितना संकीन है यहाँ पे, संकीन सरक को, मतलब पतली सरक को डिवाइड किया गया है, उ आज हम लो केवल गड़ा खोजने ही निकले हैं, खोदने नहीं, खोजने निकले हैं, कि कहां कहां खोदा गया है, और यह किस-किस की महरबानी है, जल भी भाग का है, बिजली भी भाग का है, टेलिफॉन डिपार्टमेंट का है, जिसका भी हो, जिसने भी यह कार्ड किया, क तो बत्तर बनाकर रखा गया है राची को और लोगों को भगवान बरोसे छोड़ दिया गया है लगतार इसी बात को हम उठा रहे हैं कि क्या कुछ परिस्थिती है यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अपने स्योगु को कहूंगा कि एक बार इधर आएं आप और यह दिखाएं आप कि यह जो यह जो टुंडख है जो आप देख रहे हैं जो सलेट को लगाया गया है किस तरह से दम बेकार तरीका से लगाया गया है यह आप देख सकते हैं अब इसमें आप अंधेरे में आप आएंगे और आप उपर देख रहे हैं ज़िए ठोकर लगता है ताब आप कह जाएंगे, समझ सकते हैं बात को आप क्या कुछ प्राइशिती है ये नजारा देखें, बड़े बरे बोल्डर, वहाँ देखें, वहाँ देखें, ये बोल्डर, एकदम ये में रोड है राची का, ये नहीं मैं गली कुछा का सरख दिखा रहा हूं, आप ये देखें, ये रा राची की पॉब्लिक ठीक करेगी, आपको जिता करके इसलिए वैस्ती है, कि भगवान भरो से छोड़ दें मरने के लिए आपको, ये परिस्तिती है, हमालों का जो दाइत्व है, सच्चाई दिखाने की कोशिस करते हैं, कि राची की जनता खुद जाग रुखो, और कम से कम, जिनको हम बहुत देते हैं, वो भी जनता के प्रती सजग हो, उनकी मजबुरियों को समझे, उनकी परिसानियों को, आपको परिसानियों को निदान करने के लिए जनता चुन के बेशती है, क्यों बेशती है, आखिर आपको जनता क्यों बेशती है, आई ये दोसी कौन है इस आप लोग देखिए और राची की जनता को इन सब चीजों से जो बुणियादी सुविधाय हैं उससे आप आउगत हों उसको आप देए जनता को कि जनता इन परसानियों में न पसे और ये तो पबलिक टेक्स देती है ना सरकार को जिसे कहते हैं रोड टेक्स ये मरने के लिए आप देखें ये जो जाम चल रहा है धिरे धिरे गाड़ियां जो खिसक रही है आज ये जदि गड़ाय नहीं होते तो गाड़ियां हावा में बात करती और यहाँ पे उर्ते हुए रहती आप समझ सकते हैं ये ये कुछ परिशिती है जो तस्वीरें बया कर रही है और ये गडो में लोग आने से डरते हैं, किसी के उपर छिटा ना पर जाए, बाइक वाले जोड़ी जाएंगे तो खोद उनी के उपर ये नाले का पानी जाएगा, महासय, महोदय, कुछ तो सोचिए, राची की जनता के बाड़े में, अब हम पहुंच चुके हैं, काटा टोली चोग, जैसा कि आप सभी को पता है, यहाँ पे ब्रिस का निर्मान हो रहा है, ब्रिस का निर्मान हो रहा है, सही है, होना भी चाहिए, लेकिन सबसे बरा सवाल, इसके पहले जिसको टेंडर मिला हुआ था, ब्रिस का निर्मान उनके द्वारा भी किया जा रहा था। लेकिन आपको अब लिये चलते हैं, हाला कि ये टेंडर किसी दूसरे को अभी मिला है, लेकिन पता नहीं उनकी नजरे कहा है, क्यों है, ऐसा क्यों कर रहे हैं वो मुझे भी पता नहीं, लेकिन यहां ये देख सकते हैं, जैसे ही चोक से आप पार किजिये गाब आप देखें, यह केवल गड़ा ही गड़ा है यहाँ पे और जिसका नतीजा है कि सभी गाड़ियां आ करके यहाँ पे स्लो हो जाती है हां हां हमलगे है नोग बहुत खुष है है के बहुत खुष है हुँ यहां हुआ फर्स्वेर्स में चलिगी एतना बढ़ आरोण हैं मुझे Buddh अच्छा बंठया लाग पीशूधा आशी माचली पै। सब्सक्राइब करते हैं कि अच्छा दिन दिखा रहे हैं कि अच्छा दिन दिखा रहे हैं कर देना समझ यह भी आ कर देना इसी को बोलते हैं क्या साहब आरे कुछ तो इनता का प्रवा कीजिए आप क्या इसके लिए कुछ आई नहीं है बाता है पीची सी पहले रोड कंपिलिट कर देना चाहिए उसके बात सब्सक्राइब दियान देना चाहिए अदिमी चलता मोटर स जाता है कुछ दूटी से आने जाने कलिए अश्रॉड पर तलाव बन जाता है सब्सक्राइब फलाई ओबर करते हैं इस ने तान थीन साल फलाई ओबर नहीं बने गात्रूड गड़ना पनाते हैं क्या लगता है यह पर जो पहले से जम हो रहा है ह। आप प्रोब्लम हो रहा था कि यहां पूरा रोट काड़ करके छोड़ दिया था जैसे तो हम लोग जैसी भी से तो इधर उधर से माल मंगवाग डलवाए थे लेकिन उतना बढ़िया नहीं हुआ था उनको देखे कि रोट में पथर भरवा रहा है तो उनको पकड़ के लाए क भाई थोड़ा सा मदद कीजिए तो विचारे मदद कर रहा है वो बिजली विभाग से हैं लेकिन ही पानी होला जो है सो काट करके छोड़ दिये थे तो यहां पर क्या गारी फस रहे थी नीचे से पुरा कच्छा है ना बारिस का मौसाम मा है फस रही थी गारी इसलिए दिक क्या है हमारा अंडर्गराउंड कैबलिंग का का म है हम पिजली बोड से जल्विभाग का काम है पाता यह कितने यह जागरूख है आदिकारी हमसे रिक्वेच्ट करें तो हम उस सो टाल नहीं पाए और एक मानवता भी है हमारे बीच जो की हैसे सिचेवेशन को हम लोग लेते हैं और कोशिश रहता है कि इसको अच्छे से हैंडल भी कर सके मनाउता के नाते ही तो आप कर रहे हैं ना क्योंकि यह मैं देख रहा हूं कि लगातारी अंबुलेंस भी रुक जा रही है और चोटी वाड़ियां इसमें फच जा रही है जिसे यहां जो ट्रैफिक करमी है जीसी भी धका देके और और भी किसी माधियम से उसको निकलने की कोशिश कर रहे हैं तो हमसे रिक्वेश किये कि सारे इसमें कुछ कर सकते हैं आप तो जो मेरे से चल बन पा रहा है मैं अपने लेबर को कुछ मेट्रीयल लगा के इसको कोशिश कर रहा हूं जहां तक हो सके म इसे सुधार कर सकूँ उल्टा तो ये तो आप लोग का अपने ही खर्च पे ये करना पर रहा क्योंकि विबाग तो इसमें ये पंड देगा नहीं जी नहीं विल्कुल नहीं ये एक मानवता है जिसको हम निर्वाह कर रहे हैं अपने हिसाब से मेरा नाम संदीब जाओ हुआ सुब़ छे बजे से हम लोग निकले हुए थे आज यही देखने के लिए कि राची में कितने गढ़े हैं दिन के सारे बारे बच चुके हैं बिना खाये पिये आज हम लोग यही काम किये हैं कि कम से कम इन तस्वीरों तक हम आपको आप तक ले करके आए और राची वासी कास कर जो भी हैं आप कमेंट करके जरूर बताएं इसका दोसी कौन है सबसे बड़ा सवाल है कि जो भी माननिये हैं ठीक है जैसा कि आपने देखा कि कोई गड़े में एनेच में नहा रहा है तो कहीं कोई कुछ दान रुपाई कर रहा है तमाम खबरे हैं सई कि आपने ये दिखाना जरूरी भी है होना भी चाहिए कि जनता को राहत मिले इन समस्याओं से लेकिन राजधानी राची में ये क्या हो रहा है इसे कौन दिखाएगा इसे कौन सुधारेगा सबसे बड़ा सवाल यही है जनता बेचाड़ी है वो बोलते हैं जनता बेचाड़ी है जनता करे भी तो क्या करे या तो प्रतनिदी के पास आएगी नहीं तो हम लोग के पास आएगी कि सर हमारे छेत का थोड़ा खबरों को दिखाएँ बच से बचतर रिश्थिती है लेकिन ये काम actual माननीयों का है जिन्हें हम चूलते हैं आप तक सिर्ष तक पहुचाते हैं उस समस्या का समधान करना आपका जिम्मा है आपके भरों से जनता है जनता ने आपको चूना है आपके उनके वातों पे खरे उतरें उनके सुखदुक मेरा हैं उतना कि पांच साल के बाद एक बार हाथ जोरने जाएं, कि इस बार जो जीता दो, पांच साल तो आप ही के लिए हैं, नहीं, वैसा काम नहीं, पांच साल आप रहें धरातल पे, आपको बोट मांगने के जोरत ही नहीं है, जनता के पास आपको जाने के जोरत ही नहीं है, बार उनके दिल की दर्द और जो कठिनाईयां हैं उसे आप सॉल्व करें हम इस बक्त यहाँ पर राची में बक्डी बजार के समीप वारतेन और जुवक संग पंडाल के समीप पहुचे हुए हैं आप देख सकते हैं यह तस्वीर हमने आपको पहले भी दिखाया है इन पंडालों स सब इता है यहाँ पे उनके द्वारा ही बालू पुड़ा दिया जाता है और लेकिन सरक चका चक है यहाँ पे कहीं कोई दिकत नहीं है तो ऐसे ही सरके हमें उमेद है कि पूजा से पहले सब जगह कर जाएंगी थोरा बहुत गड़े हैं उन गड़ों को आप जरूर कि कम से कम पुजा पंडाल के लिए लोग निकलें गड़ों में न गिड़ें उनका कपड़ा गंदा ना हो आपसे हमारे तरप सी भी रिक्वेस्ट है लेकिन SMP News के जो भी दरसक है आपसे रिक्वेस्ट है यदि आप इस राज्य के इस राजधानी में रहते हैं तो आप कमे आपके लिए क्या करते हैं कितने सक्चम है और जो हमने दिखाया ये सही है या गलत है आप जरूर हमारे कॉमेंट बॉक्स में अपना जबाब लिखे तो आज की खबर में बस इतना ही बने रहे SMP News के साथ अपना ख्याल रखें क्योंकि आप से हम आपने हमारी ताकत लेटे